Company 8 बहुत ज्यादा का कर रही है पर ऐसा कुछ नहीं है तो ये ब्रांट ना इस तरह से लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश करते हैं इंडर इस फोन को 5G बनाने के चकर में कुछ-कुछ जगा पर कोस्ट कटिंग की गई है ये है Poco M6 5G इसे हमने खुद पर्चेस किया था एंडर इन इसे अच्छे से यूज़ किया है ये काफी सस्ता 5G फोन है Diamond City 6100 पिलस जिपसेट के साथ आता है डिजाइन अच्छा है लेकिन क्या इस फोन को पर्चेस करना चाहिए इसी बात का जवाब दूँगा मैं नाम नहीं लूँगा किसी का बट भी केटफूल फर्स फोल दिल से थैंक्स कि यार आप लोग हमारी वीडियो को इतना पसंद कर रहे हो मुझे तो कभी नहीं इंसानों के लिए हाँ जी चलो बात करते हैं एंड लिसेन, इफ यू हव एव एनी कोश्चन आफ़र वोचिंग दा वीडियो देन कमेंट आज बिना शर्माए डिजाइन की बात करते हैं तो देखो काफी चमकिला चमकिला सा इसका बेक डिजाइन है आह लाग इड नोर्मली ऐसे इसकी रेच वगेरा भी नहीं लगती पर इन्होंने अपनी ब्रांडिंग भाई कुछ ज्यादा ही बड़ी कर दी और नीचे जो ये 5G लिखा हुआ है ये भी तोड़ासा साइड में होता तो बेटर होता खेर ये छोटी बोटी चीज़ा है इनसे फर्क नहीं बढ़ता वेट है अराउंड 195 ग्राम्स राइट साइड है वोल्यूम बटन पावर बटन विद फिंगरप्रिंट येस यहाँ पर मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर जो के काफी अच्छे से काम करता है नीटे है एक सिंगल स्पीकर टाइप सी पोर्ट एंड माइक लेफ्ट में सीम इजेकर पिन यहाँ पर दो सीमेक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो मेमोरी कार्ड को जायदात में अलग से जगा दी गई है जिसमें मस्त मुवीज वगेरा भरवाव और आखे पाड़ कर देखो एंड उपर है 3.5 mm जेक डूल स्पीकर्स नहीं है ओके अब बात करते हैं डिस्पीले की यहाँ पर है एक 6.74 इंचिस की HD डिस्पील है ये एक HD डिस्पीले है फुल HD नहीं है और AMOLED के तो सबने देखना भी मत 90Hz की refresh rate रखी गई है 180Hz की touch sampling rate है brightness की बात करें तो brightness level मुझे इसका ठीक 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 लगा है daylight में यूज़ करने में कोई दिकत नहीं है sunlight में भी यूज़ कर सकते हो ठीक ठाक सी brightness मिल जाती है मैंने इसे other phones के साथ भी compare किया जो की HD display के साथ आता है एंड हमने देखा कि इसकी display थोड़ी below each tune देती है cooler side ज्यादा रहती है YouTube पर जब हमने वीडियो देखी तो इसके colors वगे ना मुझे काफी अच्छे लगे पर हाँ एक छोटी सी चीज है जो के fix हो सकती थी जो punchy colors होते हैं वो थोड़े से amazing है और ये इसलिए भी है कि इसकी display warm नहीं है बट overall फिर भी मैं ये कहूंगा कि display quality अच्छी है water drop notch के साथ या आता है punch hole display नहीं है जो के होनी चाहिए थी तो यहाँ पर भी cost cutting की गई है और बेजल्स नोर्मल है बट नीचे की chin मुझे थोड़ी सी ज्यादा लगी इसके अलावा बता दू कि वाइड वाइन L1 के support के साथ आता है और गोरिला गिलास 3 का protection है ये काफी अच्छी चीज है और गोरिला गिलास 3 होने की वज़े से कि सूपरमेन का चोड़ा भाई बन जाता है तो durability पर काम किया गया है वैसे एक और चीज़ बता दू कि 6.74 इंचिस की डिस्प्ले एक अच्छी खासी बड़ी डिस्प्ले होती है तो अगर थोड़े से बड़े साइस के फोन से अच्छे लगते हैं तो ही इसे कंसिडर करना और छोटे हाथ वाले लोगों इससे थोड़ा दूर रहें रिस्पेक्टिवली बाद में मत किया ना बताया नी अब बात करते हैं परफॉमेंस की जो कि काफी इंपोर्टेंट है यहाँ पर मिलती है डाइमेंड सेटी 6100 प्लस चिपसेट जो कि एक 6 नेनो मिडर की चिपसेट है 2.2 गीगाहर्ट इसकी किलो की स्पीड है ओक्टा कोर है मतलब की 8 कोर्स है तो चिपसेट तो इनोंने अच्छी यूज़ की है साथ में स्टोरेज टाइप मिलता है UFS 2.2 और इनका कहना है कि यह फोन अन्तू तो इसकोर निकाल देता है अबाओ 428 के पिलस यानि 4,28,000 से उपर यह अन्तू तो इसकोर निकाल देगा और बस यह सुनना था और मैं निकल पड़ा अन्तू तो इसकोर चेक करने के लिए पहली बाद में ने इसे चेक किया तो यह 3,80,000 पर रुख गया देन मुझे लगा कि दोबारा चेक करना चाहिए तो दोबारा में डिजल्ट आता है 3,20,000 दोबार चेक करने पर भी यह 4,00,000 को टेच नहीं करवाया तो पंपनी जो 4,28,000 का किलेम कर रही है जो कि थोड़ा बड़ा नंबर है वहां तक यह नहीं पहुँच पाता मेरी यह बाद चाहिए बिरान को बुरी लग सकती है पर भाई, रियाल ही डिया इसमें हमने काफी देर तक गेमिंग भी की है तो देखो बता दू कि ग्राफिक्स नहीं है मेकजिमम HD तक सपोर्ट करता है HD पर फ्रेम रेट से हाई करके हमने खेला मज़ा आया और तुम्हारे भाई ने लाशें बिचा दी 12 किल किये थे किसी तरह का कोई लेग मुझे नहीं मिला और बता दू कि ग्राफिक्स बेलेंस करके FPS अल्टरा तक ले जा सकते हो इंडिक इंपोर्टेंट इस ये फोन जाइरोस्कोप नहीं देदा ये चीज़े कुछ लोगों को बुरी लग सकती है पर गेमिंग के लिए देखो मैं कहूंगा काफी अच्छा फोन है काफी स्मूध गेमिंग करवा रहा है और हीटिंग भी महसूस नहीं हुई नॉर्मल यूसेज की बात करें तो देखो एप ओपनिंग एप क्लोजिंग काफी अराम से हो रही है रिफ्रेश डेट इसकी काफी अच्छे से काम कर रही है इसमूध सा परफॉर्मेंस मिलता है तो यहां भी कोई दिक्कत नहीं है ओके दोस्तों अब बात कर लेते हैं सोफ्ट्वेर की दो मेजर अपडेट्स ये लोग देने वाले हैं यहां पर भर भर के भी लोटवेर से दिया हुए है जिनने देखते ही मेरे हाथों में खुझली मची थी कि मैं इन्हें अटा दूँ लेकिन मैं आप लोगों को दिखाने की वज़ा से अभी तक रखे हुए है इतने सारे प्रे इंस्टोल्ड गेम्स हैं और भी एप्लिकेशन से हैं इसी लिए भाई सब गेमिंग आजकल डिमांड बर है जिसे देखो उसी में गेमिंग का किड़ा है साथ में फेस लोग भी अच्छे से काम कर रहा है और इसमें डबल टेप का भी ओप्शन है जो के सेटिंग में इसे जाकर ओन करना होगा फिसे यहां पर देखो इन्होंने ना अलग से सेक्शन भी बनाए हुए है जैसे ही हम इसे उपर करते हैं सबसे पहले तो यह सर्च करने के लिए बोलता है जो भी एप्लिकेशन चाहों सर्च कर सकते हो यह थोड़ा सा इरिटेटिंग भी लगता है पर काम का भी है इसके बाद बेख करने के बाद जैसे ही राइट साइड में आते हैं तो यहाँ पर थोड़ी सी तिगड़म कंपनी ने लगाई है 18W की चार्जिंग का सपोर्ट दिया है पर बोक्स में 10W का चार्जर दिया है और अगर बात करें बेटरी बेकप की यहाँ पर हमें लगबग एक दिन का बेटरी बेकप मिला है बेटरी बेकप ठीक है पर और बेटर हो सकता था कनेक्टिविटी की बात करें तो यह एक 5G फोन है और 5G इंटरनेट अच्छा कासा चल जाता है जियो में, एटल में अच्छा चल जाएगा बेटरनेट इंटरनेट स्पीड एरिया टो एरिया डिपेंट करती है हाला के देखो इसमें 7 5G बेंट से या 9 5G बेंट से लोग अपने हिसाब से कुछ भी कह रहे हैं पर अभी तक ओफिचली कुछ भी नहीं बताया गया है इसलिए मैं बेंट के बारे में बात नहीं करूँगा बेलो तो 5.3 है, कनेक्टिविटी भी हमने चेक की अच्छे से हो जाती है रेंज अच्छी मिलती है और डॉल बेंट वाइफाई भी ये सपोर्ट करता है येस, यू केन कनेक्ट अप टू 5 GHz सेंसर्स की बात करें तो फिंगर प्रिंट सेंसर, एक्सिलो मिटर, कमपास नॉर्मल सेंसर्स हैं, लेकिन जाइरो स्कोब नहीं है कुछ गेमर्स को शायद ये अच्छा नहीं लगेगा ओके, तो अब बात करते हैं के मिलेगी यहाँ पर फिफ्टी मेगापिक्सल का वाइड लेन से दिया हुआ है, मेगापिक्सल से ज्यादा डाले गए है क्वालिटी केस ही है, अभी बताता हूँ और साथ में देखो, डिजाइन के चकर में इन्होंने एक 0.08 मेगापिक्सल का ओक्जी लेन्स लगाया है वेसे अगर यहाँ पर अल्टरा वाइड देते तो ज्यादा बेटर होदा कोस्ट कटिंग यहाँ भी है, यहाँ भी पेसे बचाए गए है शुरुआत करते हैं, फूल पत्तियों से, because I love nature कलर से काफी ठीक ठाक से ले रहा है, ओटो फोकस अच्छे से कर लेता है और अब शिफ्ट करते हैं, स्मार्ट लोन लेबर भले ही मूद दुला हुआ नहीं है सन लाइट में तरक अच्छे से लाइट को बेलेंस कर रहा है इंडर विदाओ सन लाइट भी हमने कुछ सिंपल्स लिये थे जिसमें मैंने फिल किया कि फेस को थोड़ा सा बिलेक कर रहा है अब यह इस वज़ा से भी हो सकता है कि मेरी जेकिट ना थोड़ा सा लाइट कलर है जिसकी वज़ा से फोकसिंग में यह चीज हो जाती है तो थोड़ी सी इडिटिंग में करनी पड़ेगी नहीं तो मार्केट में ना कड़ियागी इंडोर में कुछ इस तरह के फोटोस निकाल देता है और अब मिलिया हमारी चुटकी से अब यो हमारी मत बोल भी मालेगा हाँ हाँ ठीक है और हमने नहीं यहाँ पर यह दो सिंपल्स लिए है एक 50 मेगा पिक्सल से क्लिक किया है और दूसरा हमने नॉर्मली क्लिक किया है 50 मेगा पिक्सल से जो फोटो क्लिक किया है उसमें काफी अच्छी जूमिंग हो जाती है और जूम करने के बाद में कहूँगा यह डिटेल्स काफी ठीक ठाकसी रख लेता अच्छी लाइटिंग मिलने पर तो यह काफी अच्छे फोटोज निकाल रहा है पर लो लाइटिंग कंडिशन्स में अच्छे नहीं है अवरेज जीसा मैं कहूँगा सेल्फी की बात करें तो कुछ इस तरह की सेल्फीज आ जाती है इंडोर में, आउटडोर में, नाइट में, सभी जगा पर हमने लिए है बाइद वे, मैंने इस फोट फोन का केमरा अधर फोन के साथ भी कंपेर किया है अगर अलग से एक को डिटेल केमरा रिव्यू देखना चाहते हो तो कमेंट कर सकते हो और अब लास में ये कुछ वीडियो सिंपल्स भी देख लो वीडियो भी ये काफी एवरेज इससी बना देता है अबर बात की जाए कि इसका केमरा कैसा है तो मैं कहूंगा काफी एवरेज क्वालिटी मिलती है एसे बहुत नेक्स लेवल की तो मैं नहीं कहूंगा और डाउन भी नहीं है एवरेज सा केमरा मिल जाएगा और लो लाइट कंडिशन में थोड़ा सा स्ट्रागल कर रहा है जबकि डेलाइट में काफी अच्छे सिंपल से निकाल दा है एंडर सेल्फी केमरा मुझे थोड़ा सा बेटर लागा बाइदेवेज के केमरे में कुछ हमें फीचर्स मिल जाते हैं टाइमलेप्स वीडियो भी बना सकते हो पोट्रेट का उप्शन है नाइट फोटोग्राफिया लग से कर सकते हो अब बात करते हैं प्राइस की 4GB RAM, 6GB RAM and 8GB RAM टीन वेरियंट से इसके मार्किट में है 256GB तक इस तोर एरिया 4GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ ये साड़े 10,000 रुपे में लौंच हुआ है जिस पर 1000 रुपे का बेंक ओफर भी है और अच्छे बजट में दी गई है और साथ ही ना यहाँ पर ये बड़ी डिस्पिले दी गई है बड़ी डिस्पिले होना कुछ लोगों के लिए प्रोज होता है कुछ के लिए कौन्स भी होता है बाइद अब एक चीज़ और अच्छे लगेगी किया जहां पर साफ साफ लिखा हुआ था 18 वाट फास चार्ची लेकिन वहीं चोटा सा लिखा हुआ था कि भई इसमें आपको 10 वाट का चार्जर मिलेगा तो यह ब्रांट्स ना इस तरह से लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश करते हैं हलागे कभी-कभी हम जैसे लोग गले की हड़ी बन जाते हैं यह तो इज़त दे रहा है या ले रहा है और देखो इसमें ना वाटर ड्रोप नोच है पंच होल नहीं है और हम बोक्स में ना बेक कवर भी नहीं देते हैं कंजूस तो कोस्ट कटिंग काफी ज्यादा की गई है इसका केमरा मुझे कुछ कंडिशन्स में अच्छा लगा सेल्फी केमरा अच्छा काम कर रहा है फिफ्टी मेगा पिसल पे शिफ्ट होने के बाद भी यह अच्छे फोटोज ले लेता है अब अगर मैं कहूं तो एवरेज केमरा है केमरा और बेटर होना चाहिए था कंपनी मार्केटिंग कर रही है 4,28,000 जबके हमने इसे दो बार चे किया और यह 4,000,000 भी टैच नहीं कर पाया कंपनी एड बहुत ज्यादागा कर रही है पर एसा कुछ नहीं है इंड इस फॉन को 5G बनाने के चकर में कुछ-कुछ जगा पर कोस्ट कटिंग की गई है जो के शायद भाई इतना डिटेल में आपको हर कोई नहीं बताएगा अब यह आपके उपर है कि आपको आपके पेसे कहां पर इन्वेस्ट करने है अबरोल अगर बताऊं गेविंग के लिए फून यह तो मैं कहूंगा बड़ी डिश्पिले है पर्फॉर्मेंस बेटर है तो इसे कंसीडर कर सकते हो इसके लावा डिजाइन भी अच्छा है एक गोली लग लास तरीका प्रोटेक्शन है तो यह अच्छी चीज है तो बताना मेरा काम है डिसीजन लेना तुम्हारा काम है यह चैनल न अभी निव है यूटूबर अगर कंटेंट पसंद आया तो सपोर्ट कर सकते हो सपोर्ट मेंस वही लाइक शेयर सब्स्रेब किडिन ही नहीं मांग रहा तुम मांग के दो देख अगर तेरी ही ना बेची दी तो ओके ओके चलो ठीक है आज के लिए तना ही मिलत अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई जेहिंद